एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में ब्रूनो नाम का एक कुत्ता रहता था। ब्रूनो अपने मालिक रामू के साथ बहुत खुश था और उसे बहुत प्यार करता था। वह हर दिन रामू के साथ खेतों में काम करने जाता और रात में उसके घर की रखवाली करता था। ब्रूनो बहुत वफादार और समझदार था, इसलिए गांव के सभी लोग उसकी तारीफ करते थे। एक दिन गांव में एक बड़ा मेला लगा। रामू और गांव के सभी लोग मेले में जाने के लिए तैयार हुए। रामू भी अपने दोस्तों के साथ मेले में जाने लगा। उसने ब्रूनो को भी अपने साथ ले जाने का सोचा, लेकिन ब्रूनो को घर पर छोड़ दिया ताकि वह घर की रखवाली कर सके। रामू ने ब्रूनो से कहा, ब्रूनो, मैं जल्द ही वापस आऊंगा, तुम घर का ख्याल रखना। ब्रूनो ने रामू की बात समझ ली और दरवाजे पर बैठकर घर की रखवाली करने लगा। शाम हो गई, लेकिन रामू अभी तक वापस नहीं आया था। ब्रूनो चिंतित हो गया, लेकिन उसने घर छोड़कर कहीं जाने का नहीं सोचा। वह वहीं बैठा रहा और रामू की वापसी का इंतजार करने लगा। रात हो गई और अचानक ब्रूनो को कुछ आवाजें सुनाई दीं। उसने देखा कि कुछ अजनबी लोग गांव में आए हैं और चुपके से रामू के घर की ओर बढ़ रहे हैं। वे चोर थे और रामू के घर को लूटने का इरादा रखते थे। ब्रूनो ने बिना किसी डर के तुरंत उन चोरों का सामना किया। जैसे ही चोर घर में घुसने लगे, ब्रूनो ने जोर जोर से भौंकना शुरू कर दिया। उसकी भौंक सुनकर गांव के अन्य कुत्ते भी जाग गए और उन्होंने भी शोर मचाना शुरू कर दिया। चोर डर गए और भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन ब्रूनो ने उन्हें नहीं छोड़ा। वह चोरों के पीछे दौड़ा और उनमें से एक को पकड़ लिया। चोरों ने ब्रूनो से बचने की कोशिश की, लेकिन ब्रूनो ने उन्हें गांव से बाहर भगा दिया। ब्रूनो की बहादुरी और वफादारी के कारण चोरों का रामू के घर में घुसने का सपना अधूरा रह गया। जब रामू मेले से वापस आया और उसने ब्रूनो को देखा तो वह बहुत खुश हुआ। गांव के लोगों ने भी ब्रूनो की तारीफ की और उसे शाबाशी दी। रामू ने ब्रूनो को गले लगाते हुए कहा, तुमने मेरी और मेरे घर की रक्षा की, ब्रूनो। मैं तुम्हारा बहुत आभारी हूँ। तुमने साबित कर दिया कि सच्चा दोस्त वही होता है जो हर हाल में अपने दोस्त के साथ खड़ा रहता है। ब्रूनो की वफादारी और साहस की कहानी पूरे गांव में फैल गई और वह गांव के सभी लोगों का प्यारा बन गया। रामू ने ब्रूनो के लिए स्वादिष्ट खाना बनाया और उसे खूब प्यार दिया। ब्रूनो खुश था कि उसने अपने मालिक की रक्षा की और उसके प्रति अपनी वफादारी साबित की। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि वफादारी और साहस सबसे बड़ी ताकत होती है। सच्चे दोस्त वही होते हैं जो हर मुश्किल घड़ी में साथ खड़े रहते हैं और अपने प्रियजनों की रक्षा करते हैं।